13 या 14 जनरेशन के लिए अगर आपको best motherboard चाहिए, चाहे आपके पास i3 हो, i5 हो, i7 हो या फिर i9,
अरे बाबा!
कंपनियां आपको इस बजट में बहुत सारे motherboard बेचने की कोशिश करती हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जो DDR4 RAM के साथ आते हैं और उन्हीं का DDR5 variant 600 से 1000 रुपए डिफरेंस में आपको मिल सकता है। ये बात आपको नहीं बताई होगी किसी ने, मैं बताऊंगा। इस वीडियो को बनाने से पहले 35 से ज्यादा Motherboards को कंपेयर करा है और best motherboard बताऊंगा बेस्ट बजट में। सबसे पहले अगर आप एंट्री लेवल बिल्ड बनाना चाहते थे कोर i3 के साथ 13 जनरेशन या 14 जनरेशन, then आपको एक motherboard सबने रिकमेंड करा है,
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
that is MSI Pro H610ME। उसको बिल्कुल भी नहीं कंसीडर करना। क्यों नहीं कंसीडर करना? क्योंकि बाद में अगर प्लान करते हो i5 12 generation या 13 जनरेशन में अपग्रेड करने का, तो वो इसमें पॉसिबल नहीं होगा। प्रोसेसर चलने में दिक्कत नहीं होगी बट परफॉर्मेंस में होगी। तो इसकी जगह पे सेम प्राइस में गीगाबाइट का H610M S2H को कंसीडर कर लो। DDR4 RAM है, 3200 मेगाहर्ट्ज वाली सपोर्ट करता है, दो स्लॉट मिल जाते हैं जिसको चौसठ जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो। रैम डिस्प्ले के लिए दो आउटपुट आपको मिल जाते हैं, एक डिस्प्ले पोर्ट, एक HDMI port, single NVMe slot भी आपको देखने को मिल जाता है और वो भी 7000 के बजट में। One of the best motherboard है, डेफिनेटली कंसीडर करना। इसी रेंज में एसएस का प्राइम H610ME भी देखने को मिल जाता है, इसमें भी DDR4 RAM है, 3200 मेगाहर्ट्ज वाली, दो स्लॉट मिल जाते हैं रैम के, चौसठ जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो। इसमें भी PCI जेन का एक स्लॉट मिलता है। सबसे बढ़िया बात इसमें RGB header भी आपको देखने को मिल जाता है, तो RGB के जितने भी इक्विपमेंट है आराम से कंट्रोल कर पाओगे। एक डिस्प्ले पोर्ट है, एक HDMI है और 7000 के बजट में एंट्री लेवल में one of the best motherboard है, डेफिनेटली कंसीडर करना। Coming on the budget segment, इस सेगमेंट में B760 motherboard से बेस्ट चॉइस आपको नहीं मिलेगी। i5 14 generation, 13 generation, 12 generation आराम से चल जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बट इस सीरीज में एक चीज ध्यान रखना, सेम motherboard के DDR4 variant भी है, उनको मत कंसीडर करना, केवल DDR5 consider करना, क्योंकि 600 से 700 रुपए का डिफरेंस है और परफॉर्मेंस में काफी बड़ा डिफरेंस मिलेगा। बेस्ट चॉइस है MSI B760M Bomber WiFi motherboard। इसमें दो DDR5 RAM के स्लॉट मिल जाते हैं, चौसठ सौ मेगाहर्ट्ज वाले, वाईफाई का भी सपोर्ट मिल जाता है इंक्लूडिंग ब्लूटूथ वर्जन 5.3। एक डिस्प्ले पोर्ट है, एक HDMI port है, NVMe slot भी आपको मिल जाता है, वो भी 12500 के बजट में। बहुत अच्छी चॉइस है, डेफिनेटली कंसीडर करना। हीट सिंक वगैरह अच्छी देखने को मिल जाती है। इसी रेंज में Gigabyte B760M DS3H AX को कंसीडर कर सकते हो, ये भी एक DDR5 motherboard ही है। B760M series में एक one of the best budget friendly motherboard भी आपको मिलता है, that is MSI Pro B760ME। ये भी DDR5 variant है, दो DDR5 RAM मिल जाती है चौसठ सौ मेगाहर्ट्ज वाली और एक सौ अट्ठाईस जीबी तक बढ़ा सकते हो। एक HDMI port है, एक VGA port है और 10,300 के बजट में करंटली अवेलेबल है। इसका जो DDR4 variant है वो 9400 में है, तो क्यों खरीदना? One of the best motherboard है, इसको जरूर आप यूज करना। i5 13 generation 14 generation में स्मूथली चलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी।
चल, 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 चल।
हाई एंड अगर पीसी बना रहे हो i seven i nine के साथ thirteen generation fourteen generation then आप Z790 सीरीज को कंसीडर करना, क्योंकि उससे best Motherboard आपको नहीं देखने को मिलेंगे। इस सीरीज में जो best Motherboard है that is Gigabyte Z seven ninety U D A X. D D R five RAM है, सेवेंटी सिक्स हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की सपोर्ट करता है, वन नाइनटी टू जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो, चार स्लॉट मिल जाते हैं आपको। डिस्प्ले पोर्ट, एचडीएमआई पोर्ट भी है, दो आउटपुट ले पाओगे, वाईफाई ब्लूटूथ का सपोर्ट भी मिल जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसमें आरजीबी एलईडी स्ट्रिप हेडर भी मिल जाता है। और सिंक तो देखने से आपको पता ही चल रही होगी, बढ़िया है। आराम से आपके गेमिंग वगैरह पीसी बिल्ड बहुत आराम से बनेंगे आई सेवन आई नाइन के साथ। चौबीस हजार के बजट में करंटली अवेलेबल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी रेंज में M S I Pro Z seven nine zero A WiFi भी आपको मिल जाती है। ये भी एक D D R five RAM वाला Motherboard है, बहत्तर सौ मेगाहर्ट्ज की रैम है, दो सौ छप्पन जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो, चार स्लॉट मिलते हैं। WiFi six A, Bluetooth version five point three, H D M I display port जैसे ऑप्शंस है, इंक्लूडिंग स्लीक डिजाइन और सारे नेसेसरी पोर्ट और एनवीएमई स्लॉट के साथ आती है। करंटली ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड में अवेलेबल है, डेफिनेटली आप कंसीडर करना ये वाले Motherboard को। इसी रेंज में आपको और भी Motherboard देखने को मिल जाते हैं, जैसे Gigabyte Z six ninety Aorus Elite A X या फिर Asus ROG Strix Z seven ninety H और एम एस आई का Mag Z seven ninety Tomahawk Max.
भाई आपका नॉलेज तो कमाल का है भाई।
तीस से बत्तीस हजार के बजट में आते हैं, इनको भी कंसीडर कर सकते हो। सब में D D R five RAM ही यूज करी गई है। अभी भी कोई डाउट है प्लीज कॉमेंट।